डी का ऑब्जेक्शन राइज डेज 19 तारीख को ख़त्म हो गया है और आपके लगातार कमेंट आ रहे थे कि सर group d का रिजल्ट कब तक आएगा और जब रिजल्ट आएगा तो पीईटी की तैयारी के लिए कितना समय मिलेगा और पीईटी कितने दिनों तक चलेगा और उसके बाद पीईटी के बाद जो फाइनल रिजल्ट है वो कब तक आ सकता है। तो इस वीडियो में हम लोग इन सारे बात पर जानेंगे। तो आप लोग जो भी channel पर नए हैं subscribe करके हमारे साथ जुड़ जाइएगा। तो देखिए, सबसे पहले सहारा लेते हैं पुराने डेटा का, यानी पिछले बार जो एग्ज़ाम था वो 17 सितंबर से लेके 14 दिसंबर तक हुआ था 2018 में, और उसके बाद 15 तारीख को आंसर किया आया था, लगभग 30 दिन का समय लगा था। जबकि यहाँ पे जो है सिर्फ दो दिन में आ गया था, यानी 12 अक्टूबर को लास्ट हुबली जोन का एग्ज़ाम हुआ था और 14 अक्टूबर को है आंसर की देके रेलवे ने सबको आश्चर्यचकित कर दिया था, मात्र दो दिन का समय लिया था यहाँ पे। अब देखिए और एक डेटा देखते हैं कि उसके बाद क्या हुआ था। उसके बाद जो है 10 दिन का समय मिला था ऑब्जेक्शन राइज के लिए और 25 जनवरी तक ऑब्जेक्शन राइज हुआ था और यहाँ लगभग आपको 5 दिन का समय दिया गया है। इससे आप समझ पा रहे होंगे यहाँ दो दिन यहाँ पाँच दिन, यानी कि रेलवे इस बार कितनी जल्दी में है, क्योंकि अभी उसे और भी ज़्यादा वैकेंसी देनी है। अब देखिए रिजल्ट कितने दिन के बाद आया था। देखिए 25 जनवरी को ऑब्जेक्शन राइज खत्म हुआ था, उसके बाद 4 मार्च 2019 को पीईटी का बुलावा आ गया था, यानी बता दिया गया था कि आप पीईटी के लिए क्वालिफाई हैं कि नहीं और आप पीईटी देने जाइएगा कि नहीं। तो लगभग लगभग 39 डेज़ का समय लगा था उस समय। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो 19 अक्टूबर को ऑब्जेक्शन खत्म हुआ है, तो कितने दिन का समय लग सकता है? इतना तो नहीं लगेगा, इससे कम लगेगा, तो कितना लग सकता है? तो यहाँ मैं मान के चल रहा हूँ कि आपका जो है ये 20 से 25 दिन का समय लगेगा और आपका जो है ये सेकेंड वीक ऑफ नवंबर में देखने मिल सकता है, यानी कि 15 नवंबर तक आपका रिजल्ट हर हालत में आ जाना चाहिए, सब कुछ सही रहा तो। और जैसे ही आपका 15 नवंबर को रिजल्ट आता है तो फिर आप मान के चलिए कि आपको जो है 20 से 25 दिन का समय मिलेगा पीईटी की तैयारी के लिए, और आपका फिर वही मान के चलिए कि 10 से 15 दिसंबर तक आपके पीईटी शुरू हो जाने हैं। तो अभी से अगर आप लोग पीईटी की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो अभी से आप जुड़ जाइए, क्योंकि समय ज़्यादा नहीं मिलेगा, बस 20 से 25 दिन मिलेगा। और जैसे ही आपका ये 15 दिन का समय आता है 15 दिसंबर से, और ये पीईटी जो है इस बार 10 दिन तक चल सकता है मैक्सिमम, 7 से 10 दिन। क्यों? क्योंकि इस बार जो है 4000 candidate per day per zone, per day per zone लेना है, और रेलवे ने इसके लिए बोल भी दिया है, रेलवे मिशन मोड में है। तो 4000 कैंडिडेट का हो जाएगा, 10 दिन का ज़्यादा से ज़्यादा समय लगेगा, यानी कि 25 दिसंबर तक आपका ये काम खत्म हो जाएगा। अब आप ये पूछेगा कि पीटी का रिजल्ट कब आएगा, तो पीटी जैसे ही आप देते हैं आपके पैर में एक चिप बता हुआ रहता है और सारा का सारा डेटा जो है वो कंप्यूटर पे जाता रहता है, और आपका पीटी देने के बाद दो घंटे के अंदर, दो से आप मान के चल सकते हैं तीन घंटे के अंदर जो है आपका ये पता चल जाएगा आपको कि आप पास हैं या नहीं, और आप तुरंत ही खुशियाँ मना सकते हैं। यानी कि इस साल का अंत होते होते यानी कि नए साल में आप ये आराम से जान पाइएगा कि आप group d में सेलेक्टेड हैं और एक सरकारी नौकरी का सपना पूरा हो चुका है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है उन लोगों के लिए जिन्होंने अभी तक पीईटी की तैयारी शुरू नहीं की है, क्योंकि उनको आशंका है कि उनका होगा कि नहीं। तो किसी का 40 नंबर है, किसी का 50 नंबर है और डिफरेंट जोन में है, तो यहाँ पे जोन भी मैटर करेगा, साथ ही साथ आपकी कैटेगरी भी मैटर करेगी। तो इस पर मैंने वीडियो बना दिया है कि आपका परसेंटाइल कितना बढ़ेगा। और आप याद रखिएगा, अगर आपका 60 नंबर भी है ना, तो इस बार जो है परसेंटाइल में बहुत ज़्यादा नंबर बढ़ने वाला है। आपको लगेगा कि नंबर नहीं बढ़ेगा, भाई नंबर नहीं बढ़ेगा, लेकिन परसेंटाइल स्कोर बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। जो 60 वाले हैं उनका 90 हो जाएगा, तीस तीस नंबर, 25 से 30 नंबर तक बढ़ने वाला है। जब फाइनल रिजल्ट आएगा तो आप याद कीजिएगा, मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ, आप अभी से लिख के रख दीजिएगा, 50 वाले का 85 तक, 80 से 85 तक हो जाएगा। आप रिजल्ट आने दीजिए और आपको ये पता चल जाएगा। हालांकि मैंने कट ऑफ के ऊपर एक वीडियो बनाया है और नेक्स्ट वीडियो भी मैं बनाऊंगा, और ताकि आपको पता चल सके कि आपका कितना नंबर है और आप कितने सेफ है, तो आपको पीईटी की तैयारी करनी चाहिए। तो इस वीडियो के लास्ट में मैं लिंक दे दूंगा। साथ ही हमारे Telegram group से जुड़ जाएगा, नीचे जाके Puri Pathsala पे, तो वहाँ पे जैसे ही आपको वीडियो आता है, कल मैं कोशिश करूँगा वीडियो ला देने का, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका कितना नंबर है और परसेंटाइल में आपका नंबर कितना होगा, और वो काफ़ी हद तक एक्यूरेट होगा, क्योंकि एनटीपीसी में भी जो लेवल 6 का जो था, लेवल 6 का और लेवल 5 और लेवल 3 का जो था टाइपिंग का मैंने जो कट ऑफ बताया था, लगभग लगभग उतना ही कट ऑफ गया था। तो यहाँ पे भी आपको उतना ही कट ऑफ दिखने मिलेगा। और ये एक दिन का बात नहीं, ये कई सालों का एक्सपीरियंस से आता है और ये आपको दिखने मिल जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं। आप लोग जो भी channel पे नए हमारे साथ जुड़ जाइएगा, साथ ही Telegram group को ज्वाइन कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। चलिए कल आपसे मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।